वेल्कम टू अजमेर रसोई आज हम बनाएंगे गोबी के कोफते और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले एक बाउल बैम एक कब बेशन डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे वनेट टीस्पून हल्दी, हाफ टीस्पून लालमेच, हाफ टीस्पून नमक अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करके इसका बैटर तयार करेंगे मेरे एक कब बेशन में एक कब पानी का यूज हुआ है इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए अब हम स्टफिंग तयार करेंगे मैंने गोबी को काट कर छोटे-छोटे पीसिज में कर लिया है हम एक पैन में दो टेबल स्पून ओइल डालेंगे हम इसमें वन टीस्पून सॉफ डाल कर इसे हलका ब्राउन होने देंगे हम इसमें एक बारिक कटीवी हरी मिर्स और एक कटावा प्यास डालेंगे हम इसे हलका सा फ्राई कर लेंगे अब हम इसमें हाफ कप मटर डालेंगे ये मैंने दो कप गोबी ली है हमेने दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे मैंने फ्लेम को लो ही रखा है अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून हल्दी हाफ टीस्पून नमक नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं हम इसे दो मिनट और फ्राई कर लेंगे मैं इसमें दो बॉल्ड आलू डालूंगी जिसे मैंने मैश कर लिया है और इसमें अच्छे से मिक्स कर लूंगी ये इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे हाफ टीस्पून गरम मसाला हाफ टीस्पून अमचूर हाफ टीस्पून चाट मसाला अब हम इनको मिक्स करके फ्लेम को आफ कर देंगी हमें गोबी को जादा फ्राई नहीं करना है जब हम कोफती फ्राई करेंगे तो ये अंदर से पक जाएगी मैश में थोड़ा सा हारा धनिया डाल दूगी अब ये स्टफिंग ठंडी हो चुकी है अब मैं इसकी छुटी-छुटी बॉल्स बना लूँगी मैंने सारी बॉल्स तयार कर ली है हम बॉल्स को तयार बेटर में डिप करेंगी मैंने ओल को तेज गरम कर लिया है अब मैं फ्लेम को लो कर दूँगी अब हम कोफते फ्राई करेंगी हम इने पलट लेंगे आप फ्लेम को कमजादा कर सकते हैं हमारे कोफते 5-6 मिनट में फ्राई हो चुकी हैं अब हम इने बहार निकाल लेंगे दीखिए कोफते कितने अच्छे लग रहे हैं मैं इने टीशू पेपर पे निकाल लूँगी मैंने सारे कोफते बना लिए हैं और यह अब सर्व करने के लिए तयार है और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें करें चैनल को सब्सक्राइब करना भाइक करना भाइक